कि हेल्प कर दो यह फाइनल एग्जामिनेशन एकता टॉपिक सी तुआ डाइक यूनट देविच्छ रीसेंट ट्रेंड्स इन एडुकेशनल टेकनोलोजी एको देच सी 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 एक एम आर सी एक सी आई एटी आई थिंग चारो टॉपिक तुसी पढ़ चुके हों बेटा एक एक रीडिंग दे लिए विटा चारो टॉपिक्स नूँ एस सी आई टी एमर्स एमर्सी एंड सीसी एंड रीसेंट ट्रेंड्स इन एटी जो तुसी टॉपिक दा नाम सुनोंगे तो उन्नु बिलकुल नमे लगणगे तो उन्नु डिफिकल्ट लगणगे लेकने डिसकेश उन्न तॉण टाण उन्टाश्ट ना रहे है जा भर अपा पड़ दे हैं पहली भर पड़ंते हो ची अंडर्संद कर दे हैं नहीं कर दे हैं सम्टाइं वी फेसे सम्ट्रबलम्स इन फूट्पिक्स so my purpose to organize this discussion session is to clarify your doubts first of all a very common question is recent trends in educational technology as you all know education technology a combination of two words one is a education another word is a technology when we are using technology in the field of education that is called technology in education education technology second type is related with the software learning principles apply कर देयां केड़े मैक्सम्स प्रिंसिपलाई करने आसी टीचंग देविच्छ उन्हों इसी की बोल देयां the second part of education technology जो दोंसी ना दुना नूं hardware software नूं कठा कर लेने दन all these components come together as a part of a system जो दों तुसी रीसें ट्रेंड जी गल करोंगे जो भी तो आडे आले तुवाले especially after 2020 तुसी देखिया each and everything can be written in this answer जो दों तुसी नूं आप इसको थोड़ा सा concentrate करोगे कि anything happens during three four five six seven years in field of education which seems to be new is part of your answer recent trends in educational technology इने कुछ नोट्स तो अड़ना शेर कीते गए सी उन्होंनों सिर्फ मैं five minutes द्वारा रवाइस कर रहे हैं सब तो पहली cloud-based technology in education अजकल तुसी की देख रहे हूं तुसी एक LMS यूज़ कर रहे हूं college देविच मूडल मूडल देविच जिननी भी space है जिनना भी content teachers पा रहे ने जा तुसी को assignment submit कर रहे हूं each and everything is stored in a cloud जिननिया भी online learning apps आरिया ने चाहे हो बाइजू है चाहे हो अनकेडमी यह जिनने भी होर अप्रोच जारिया ने most of these applications are the cloud-based technology in education जिदना की हो रही है classroom the teaching learning process में होर बदिया बनाया जा सक्दा होर interactive हो सक्दिया वदिया त्रीके ना सी interact कर पा रहे हैं across the world the second point is use of satellite TV for education आज तो 15-20 साल पहला around 1970s दे विच कम स्टार्ट होया सी ज्यादा बैटर बेनाड 1993 तक काफी ज्यादा setup हो गया सी लेकिन पिछले 10-15 साल तक तुसी एक दो चैनल बारे ता जान दे सी एजुकेशन दे चैनल बारे पर अज जे तुसी फ्री जो डी टी एच प्रोवाइड कर दी गॉर्मेंट जीनों फ्री टू एयर डी टी एच के हैंदा एक ता साधे कर एक केवल टीवी लगे ने जहांसी टाटा स्काई जहां जीदी कोई केवल डेश टीवी यूज कर रहे ह तुसी ओच एजुकेशन चैनल खोल के देख यो नाओ आदेज मैंटी चैनल्स आर रुनिंग फर स्कूल एजुकेशन एज वटा कॉलज एजूकेशन चाहें आजी ती त्यारी लाइने चाहें तो अडियां ग्रेजुशन दियां पॉस्ट ग्रेजुशन दियां क्लासें ल open online course जदों तुसी कॉरसेरा ते देख देओं जदों तुसी ओडेमी ते देख देओं जदों तुसी मूकट प्लाटफॉर्म ते देख देओं एदा दे learning management system तो जहां तुसी सवायम दे platform ते देख देऊं जिनने भी courses provide कीते हैं उन्हों आपकी बोल देयां MOOC courses, massive open online courses जिननों तुसी कदे भी किसे भी time तुसी उन्हों तो study कर सकते हैं एक नमी innovation है नमा trend है, then mobile devices for school work, आजकल college दे विच जा school दे विच बच्चेया नो की है apps बढ़िया ने school दिया, उधे उते homework आ रहे है, उधे उते assignments आ रहे हैं ने, उधे उते even attendance लग रही है so mobile devices दे यूज होने लगी है बहुत वड़े लेवल ते, administration purpose वास्ते भी teaching purpose वास्ते भी next, social media in schools, अजे तक सानु ए नहीं पता के facebook नूँ असी कल्ला गल्ला वता कर ले जा photo ले यूज नहीं कर सकदे, we can also use facebook as a teaching group, तुसी एक अपना group बढा सकदे हो, उस group दे विच, कोई भी हो जमालो अपना दस पंद्रा भी बच्चेया अमेड़ दे, अमेड़ दे भी बच्चे अब एक ग्रूप बन सकदा, फिर उस ग्रूप दे विच, कोई भी अधर परसन एड नहीं हो सकदा, आप वो दे चोई भी content share करना, कोई class लेनिया, that will be within the students and the teachers, so we can also use facebook, whatsapp, whatsapp दे तो अडे अजकल ग्रूप मने ने, अज में तो नूँ class कि दे थू शेर किती है, थू वट्स अब, so these are the social media platform, used in a classroom, in the schools as well as the colleges, फिर blended learning, तुसी सारे जान दे हो, face to face mode, online mode, जो अपा club कर लेने है, it becomes the blended mode of teaching, so अजिकल अपा blended mode of teaching, भी यूज कर रहे है, then use of videos for class work and homework, for example, मैं दो चर वीडियो रिकॉर्ड किती है, या डॉक्टर जिसलीन ने दो चर वीडियो रिकॉर्ड किती है, she can send, और I can send videos to you, to see those videos, पहला वीडियो देख लो, फिर अपा class लमांगे, classroom चो दी discussion करांगे, इना same way, वीकर इन्हों अपा flipped learning भी कह सकते हैं, कि पहला ओ content देख लेय या उनना नूट टीचर ना बैठके discuss कर लेया, so we can use videos for teaching and learning lesson, this is a recent trend, जीदा नमा नेम बणा के दस्या जांदा, flipped learning, के पड़ा ओन दा कम करे, ते homework दा कम classroom देविचे, discussion दा कम classroom चे, फिर artificial intelligence यूज हो रही है, और जिनने बच्चे ने उस दिन अपना ICSSR आडा seminar अटेंड कीता सी, तुसी देख्या सी किस तरह RC शर्मा सर ने उस लाएन उस टाइगर नू तो अडे हॉल दे विच प्रेजेंट कीता, एसे तरीक ना चैट GPT, is one example of artificial intelligence, so there are any number of examples, जीनना दे विच आटीफिशल इंटेलिएंस यूज करके, बच्चेयां दी एजूकेशन वास्ते, बच्च learning through smart boards, आसी देख दे हैं कि अजकल हर एक school दे विच हर एक colleges दे विच स्मार्ट बूर्ड आ रहे ने, especially in schools, जित्थे बच्चेयां दी 3D images, दे थू साइंस दा को प्रेक्टिकला, बायो दा, physics दा, chemistry दा, जा सोशल साइंस दा, solar system है, teacher can use smart board for showing the 3D images, जी दे विच जिनना स्कूल दे विच्च किसे teacher दी image भी बढ़ाई गई है, अजकल तुसी पंजाब जेक न्यूज सुड़ने हो के सिद्धू मुसे बाड़ा दे फादर उना दा एक प्रती बिम बढ़ाउन वास्ते, already process ने, जी दे विच जिस तरह एक normal कला कर अपनी stage लगाउंदा, इना same way the image of सिद्धू मुसे बाड़ा बिल भी working image बिल बी on stage, so एहो जाँ चीजा नो already बंगलाओर दे को स्कूल कर चुके ने, जिते मालो, for example, हिमाशू, A student, B student, केरन, जसकेरन, जा कोई भी बच्चे का मैं नाम लवा, मंदी, पामंदी, कुलजिंदर, कुलविंदर, एक क्लास प्रोग्राफ नू दास क्लास्रूम चे री प्रेजेंट कीता जा सकता, दास क्लास्रूम चे बच्चे बैठे पड़ सकते ने, same person will be showing teaching in different classrooms, so smart boards, smart classroom इस साथ तक अगे वाज चुके ने, then virtual reality, उस तो बाद दो mobile learning, then tablet and laptop, the users in classroom, then home school, the accessibility, पहला नो बहुत जड़ा वदी है, parents, the school, the teachers, the बच्चे ने रड़ा connect है, बहुत fast होया, with the help of technology, then peer interactions, बहुत सरे groups बनाई जा सकते हैं, बहुत सरे applications ने, जिमें Google Slides, कोई एक topic दम हो, तुसी बच्चे नो, group of student can work together on same slide, Google Slides दी हैं, दस slides हो सकते हैं, दो स्लाइट ते, दो बच्चे कम कर रहे ने, अगलियां दो ते होर कर रहे ने, अगलियां दो ते होर कर रहे ने, सारे हां दा एक अठी जो interaction है, ओदे थुरू एक best powerpoint presentation त्यार किते ही जा सक दिया, बहुत सरी है, multinational company ने जडियां, वो इस process नो, यूज कर दिया ने, मलो एक person sale बाड़ा, second person communication बाड़ा, third person नो, project दी जा, knowledge है गी है, they can start a single presentation, and all the peers can interact with each other through slide to finalize the project, in the same way, in education, we can give project work, through different application, through different apps, जिथे असी होना दी, interaction कर वा सकने हैं, then flip learning, I have already explained about it, flip learning तो बाद, तो अड़ा, remote learning दे concept आएने, आज तुसी देखोंगे, करोना तो बाद, बहुत सरी हैं, बच्चे ने video conferencing रही हैं, different different apps रही हैं, अपने crash courses ले रहे ने, so remote learning is a new concept in field of education, digital textbooks आई या ने, आज तुसी NCRT दी कोई भी बुक उठाओ, चाहे बाए कर लो, चाहे PDF अपनो डाउनलोड कर लो, उदे उते तो नो Google code मिलेगा, sorry, scanner मिलेगा, तुसी उसे scanner नो scan करोंगे, तुसी उतो audio बुकते भी जा सकने हो, उदी digital बुकते भी जा सकने हो, so such kind of things are done by the NCRT government of India, as well as the private players, जी दे विचतो अडिया, online books से, digital books आई या ने, mind mapping, mind mapping की हो दिया, किसे concept नो वदिया त्रीके ना समझण लेही, जदो उसे उनो graphical representation कर लेने है, एक चीज नो दूजी ना connect कर लेने है, दूसरी नो तीसरी ना connect कर लेने है, that is called mind mapping, which is the by-product of educational technology, जी जिदमें बहुत सरे चीजा नो एकठा करके, we can group many things and find out the connection and relationship between one and another, we can prepare mind maps, then adaptive learning आई है, बहुत सरे slow learners ने, जा special child ने, उनना दी help दे लेही, जा कोई blind बच्चा, hearing impaired है, उनना दे accordingly adaptive learning कर लेही, slow learners लेही, fast learners लेही, now the educational technology is providing all the facilities. फिर सारे बच्चेयां दे विच्वी, teachers दे विच्वी, पूरी सोसाइटी दे विच्वी, online learning दे प्रती इंट्रस्ट बदेया, now people are doing different courses, upskilling courses, crash courses कर रहे हैं, different different online platforms, easy internet connectivity होई है, through mobile, through wifi, through landline, जीदना सी better वेला connect हो पा रहे है, personal access to mobile devices, जड़ी personalized teaching दी गल कर देया, technology चे, individualized instruction दी गल कर देया, now it is possible, then using different tools for different tasks, यह सारियां चीज़ाने, जिनननों सी recent trends in educational technology दे पार्ट बना सगने है, so ज़ों तुसे लिखन बैठोंगे, एक बर तो अड़े mind चे concept clear होना चाहिदा, कि what are the recent trends, इस तो बिना भी, तो अन्नों कोई भी चीज नमी लग दिया, कोई भी application नमी लग दिया, मैं तो अड़ना डिसकस नहीं कर पाया, but you have observed among the kids, among the school going students, or among the colleges students, you can add in recent trends, so I think you can write easily this question now, three-four pages ला question लिखना बेदे एंपल्स, I think को प्रॉलम ही होएगी, yes sir, okay can we go ahead, yes sir, okay fine, if there is any confusion, if there is any question, we can take in one or two minutes, or is it okay, yes sir, fine, so then we can move to the next two-three main terminologies, जो तो अड़े पार्ट ने, एक का तो नो आ रही है, CESC, CEC, I'm right, Consortium of Education, okay, that is EMRC, CIET, and CEC, तेने टॉपिक ने तो अन्दुत्ते हैं, जड़े शेद तो उन्होंनों पहला पढ़नों एक को दोबरी ओखे लग दे होंगे, उन्होंनों पह सौखा की करना, for making those topics very simple, please keep in mind the two things, one is the CIET, CIET, CIET is especially for school system, इन्हों clear कर लो, माइंड दे विच्च, CIET works for school education, CIEC and EMRC mainly work for higher education, is it okay, ये तो न्हों clear हो गया, CIET schools कम कर दी है, CIEC and EMRC colleges दे विच्च युनिवेस्टी च कम कर दी है, दूसरा कम की करना, इन्हादे नाम याद करने ने, नाम ची गलती नहीं करनी, पहले पहले अपने को topic है, CIET, Central Institute of Educational Technology, CIET दा Simple Formula याद करना की है, Education Technology दा पेपर है, ओदे वास्ते, ओदे कम कर दी, स्कूल दे विचे के Central Institute बनाया गया, की बन गया, Central Institute of Educational Technology, जीदी शॉर्ट फर्म की देता यादा, CIET, Central Institute, सारे स्कूल्स, सारिया स्टेट्स नूँ कौाडिनेट करन लई, एक सेंटर बनाया गया, जीन्हों की बोल दिया, Central Institute, ओदा कम करदा, साठे पेपर अड़ा कम करदा, Education Technology, सो टापे नेम की हो गया, Central Institute of Education Technology, सौखे तरीके ना याद कर सक दी हो, फिर थोड़ा याद की करना, कदों एह होन चाया सी, when it was started, 1984 देविच, पंजाब देविच, बिग ट्रेजडी होई सी, जिन्हों अपना, Blue Star कहने है, सारे जान देन, 1984, सो जेड़ा, CIET, दा मेन कम शुरू होया, as a unit of NCRT, NCRT की है, National Council for Educational Research and Training, तुसी सारे जान दे हो, पूरे इंडिया दे विच, स्कूल लेवल ते, सेंटर लेवल ते, जो एजनसी कम कर दिया, Government of India, दे अंडर, वो है NCRT, जो CIT की है, NCRT दा एक पार्ट, एक कॉंसिचुएंट, जिड़ा कादे वास्ते कम कर दा, Educational Technology दे फील्ड च कम कर दा, उन्हों कीने, NCRT ने पूरा कम की देता है, के तुसी Education Technology दे विच, कम करो, वीडियो बनाओ, Lectures बनाओ, Educational Satellite TV दे प्रोग्राम बनाओ, Recording करो, Train करो, Teachers नूं, Content बनाओ, इस सारा कम की दा, CIAT दा, की दे अंडर कम कर दा, NCRT दे अंडर कम कर दा, NCRT दा मेन पार्ट कदो मड़ें सी, 1984 दे विच, जदो दो डेपार्टमेंट नूं मर्ज करता सी, एक सी सेंटर फार एजुकेशन टेकनोलोजी, दूर जासी Department of Teaching Aid, एतो पहला Teaching Aid दा लग देपार्टमेंट चलदा सी, Education Technology दा सेंटर लग चलदा सी, दोनों सेंटर नूं मर्ज करके, एक इंसिचूट बनाता, Central Institute of Educational Technology, जड़ा की दे अंडर कम करेगा, NCRT दे की दी यूनेट बन गया, NCRT दी होन चिकाद हो आया सी, 1984 से जदों अपने Blue Star होया सी, ओके, इन्हें ना क्लीर हो गया, CIT की और पुल लोंगे दा नहीं, CIT, NCRT दे एक पार्टा, स्टूल दे विच कम करदा, दो इंसिचूशन नूं, एक सी Central, Center of Education Technology, दूसरा की सी Department of Teaching Aid, दूना नूं कठा करके बनाया गया सी, इदा कम की है, Education Technology दे वच्चे, Radio, TV, Satellite, Communication, Cyber Media, कुछ भी है दे प्रोग्राम नूं बनाओना, बच्चेयां दी लर्निंग नों इन्हांस करना, Teachers ली ट्रेनिंग देनी हैं, इनना गलाँ ते सारी ऐधे पॉ schnell होगे, इदियां अलागे लागे यूनेट्स बनियां हुई यांनि सी आई टी दियां, एक यूनेट प्रोग्रेम लर्निंग दे कम कर दिया, एक यूनेट एजूकेशन ल्टी वी ते कम कर दिया, एक युनिट नमिया नमिया इनोवेशन ते कम कर दिया, एक युनिट जे किस दी रिकॉर्डिंग होई या, उन्हों प्रड्यूस करना, उन्हों रिकॉर्ड करना, फिर उन्हों दी एवैलुईशन करनी एदे ते कम कर दिया, एक युनिट डिफरन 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 एक्सपेर सब्सक्राइब कर दिया बट में फोकस इस एट स्कूल लेबल इदे रोल की ने जाएदा कम की एस इंसीचूट दा नमें नमें मीडिया सॉफ्वेर बनाओने उन्हानों डिजाइन करना प्रड्यूस करना जेड़ा सड़ा एजुकेशनल सैटलाइट कॉम्निकेशन चल दी है जो दो तुसी अपने टीवी दे डिफरंट डिफरंट चैनल देख़ए एजुकेशनल चैनल ने उनना चो सी आईटी दे अंडर चैनल चल देनों दे अंडर लेखे होंदा सी आई एटी जड़े स्वायम अंडर चल देने यूइसी दुवरा चलाई जन दिया जिदी फंडिंग युनिवेस्टी ग्रांट कमिशन कर दिया उधना लिखे होंदा सी एसी एककम जरूर कर लेना जे तो अडेकर केबल टीवी है जान तो अडेकर सेट्टॉप बॉक्स लगया है जान तो अडेकर फ्री डीटी एच टीवी लगया है आज पंजमेंटली चैनल स्क्रोल जरूर कर लेना तुसे डिफरेंट डिफरेंट चैनल देखोंगे ई विद्धिया एट नाइन टैन किसे नीच सी आई टी लिखेंगा किसी निच्चे सी लिखेंगा तो नुप पता लगजेगा केड़ा चैनल का देवास्ति कम कर दा सो एजुकेशनल सेटलाइट टीवी नो चलाना दूरदर्शन ग्यान दर्शन ग्यान बनी ते वाक वाक जिनने भी टीवी ने फिर जड़े अगहिए तो तो नुप आपवाइड तो डिवेल्प डिफरेंग नेयिग तो परवाइड टो डिवप डिफरेंट रेडियो प्रोग्राम्स, आडियो प्रागर्राम, टेलिवीजन, वीडियो प्रदक्शन वद्या तरीके ना इनोवेटव टीचिंग घड बनाएँया एरे qasology smart class दे इस तरह वे टोपिक कि दे उत्थे different different competition state wise दे national wise करोने फिर different different type दी research undertake करनी क्योंके we know that with the passes of time दे तरीके चेंज हो जन्देने way of teaching way of interaction change हो जन्देने so CIT is also doing research to do different kind of innovation in field of school education then documentation करने कोई मीडिया प्रोग्राम कोई प्रोग्राम लर्निंग बढ़ाई ओ किन्नी एफेक्टिव है किन्नी स्कूलां तक पहुंच रही है कि यो दा रिजल्ट आ रहे है इनना सारीयां दी documentation करनी different different program नो बनाके उना दिया और पहला audio फाइल सेल कर दी सी इसी इटी वीडियो फाय वीडियो बनाके डीवीडी जी बनाके सेल कर दी सी बट नावडेज एक कम कट गया नावडेज एजुकेशनल रिकॉर्डिंग्स एंसी आर्टी दा यूट्यूब चैनल एसे तरीकिना सार हना डिफना डिफनेट डिफनेट इसबॉकेशनल ट्रेनिग ने उनने साइट इसिचती बनाघिट पहला यूट्यूट्चानल सारा कम कॉंड कर दिया CIT at national level and SIAT sites at state level then साइट मूँ advise करना coordinate करना और ना दिया कपेस्टी बिल्दिंग करना इस ऑल्सो पार्ट देन डिफरेंट डिफरेंट ओर्गनाइजेशन मल्लो सी बीसी दे स्कूल ने किसे होब बोड़ दे स्कूल ने जहां कोई टीचर्स दियां कोई कॉंफेंस ने उनना दे विचे प्रवाइड करना सी आई टी दा कम मैं कंसल्टेंसी की हुए नहीं गाइड करना उननों अपडेट करना जो प्लैटफर्म गॉर्मन्ट आफ इंडिया इनिशेटव ले रही है जिमें एंसी आटी ने डिजिटल आडियो बुक्स बनाईया ने जिड़े बच्चे देखनी सकते ओ तो स्कैन करके सारी दे सारे लेसन नों आडियो फाइल चे ले सकते हैं सो एदा दे सारे कम सी आईटी क कर दिया रिसर्च करने एवैलुएशन करने एक्सेंशन सर्विसेज देनिया ओल अंडर दा सी आईटी इटी भी प्रोग्राम बनाऊने है उनना दी ट्रांसमिशन करनी ओडियो पड्यूस करनी है देन स्क्रेप्ट डिजाइन करनी है किसे टॉपिंग नों पड़ा उनली स् अब सी आईटी ओके एसे तरीके ना अजकल अ एन आर ओई आर जी तुसी नों गूगल ते सर्च करोंगे नेशनल रेपोजिटरी बन रही है नहीं नेशनल रेपोजिटरी की ने कि मालो तुसी कोई अज सोलर सिस्टम ते कोई टॉपिक रिकॉर्ड की ता तुसी सी आईटी नों पर जया एन-सी आईटी नों पर जया तो अड़े पूरे लेशन दी इवेलुईशन होएगी इफ यूर कंटेंट इस राइट इस प्रेजेंटेवल देन सी आईटी केन अप्लोड यूर कंटेंट अउन देर ओफिशल वेबसाइट ओफिशल रेपोजिटरी रेपोजि बना नहीं है तो जो आज जिदा लेसन रिकॉर्ड कीता है पांच सलना बाद भी सुड़े आ जा सके एक दो करीकुलम करना करीकुलम आइसीट करीकुलम बढ़ा के सारे स्कूल्स नों भी दता सी हो केन वी यूज आइसीटी एन स्कूल्स फिर डिफेंट तरह दे ऑडियो नेकिशनल स्टेट टीचर आवाड हूं दा नैसल टीचर अवाड हूंदा लेसानल और नेशनल ऐसे थिक्रटी सी नावर्यकित बहुतं का मिसे थैन सुवीдеबिट हूँ हुशा इस सारे ऐस तो बनापे फन फनाट यह कोलेबरेशन नाउम स्कूशर थिस आलश सेट 810 ऑदा सी आइटी दा तो नो मीनिंग पता होवे कदो जिस्टेंस आई सी किये दा कम में एक अलना तो डिमाइंट छोन करके करां दिया जैन्सी यह यह जैंसीज सी आई ऑडी ती अन्डरकंब घ्रकंडिया नीजिमें एस आइंटीट इस इसी चुट ऑफ एडॉकिस्नल टेकनोजी एसी इपेंट इंसी आचेंट अन्वाइब कर दिया एंट इंसी आथि रंच एडिए इस डोके विटा आया समाइ सब्सक्राइब कर दो स्कूल वास्ते थाए कि अजन्सी होगे फुल फ्लेज जन्सी विच वर्किंग फार दा है एडिनिस्टेटर्स वास्ते एसे त्रीके दी एक पैरलल जन्सी बनी होई जिदा नाम है कंसोर्शियम फार एजुकेशनल कॉम्निकेशन जिदा शॉर्ट फॉर्म है सी इस पैलेंग अच्छी तरह देख लएने ने ताके लि कंसोर्शियम फार एजुकेशनल कॉम्निकेशन जिन्हों बोल दियां सीजी सेंट्रल इंसीट औफ एजूकेशन टेक्नलोजी सी आइटी CIT किदे अंडर कर दिया, NCRT ते कम क्योंकि MCRT किदे डील कर दिया? School नार, kol जाना कौन डील करता? जो, मैं NCRT डील कर दिया, सारे School नार, National Level ते, National Level ते केड़ी संस्ता, केड़ा Institute आडा, kol जाना, university नार डील करता? UGC. येस. University Grant Commission. स्ट्रीज कॉय ट्रश में सब्सक्राइब बेच हौए दा जदोवी तो एडे कोई नम टीचर्ज दा फिसकेल हौए जदोवी तो एडे कोल्जेश दे नेट यू दोष्ज ज multifดी कु गल्ल हौँ दीहा थे कनाम बढ़ा कौमन हौँदा University Grant Commission which is the higher most body under Ministry of Education to coordinate the work of all the colleges and all the university. चाहे हो रूल बनावने ने चाहे हो guidelines प्रवाइड करने ने में कम की दा University Grant Commission दा. उन University Grant Commission दे अंडर एक में एजंसी कम कर दिया जड़ी इंटर उनिवेस्टी अलाग लग उनिवेस्टी एक उनिवेस्टी पनजाब उनिवेस्टी यहां नारफ क्वॉडविणर प्रोग्राम जिन्ने कम CIT कर दिया लगबग सारे उनने कम कर दिया कंसोर्शियम फार एजुकेशनल कॉम्मिकेशन जेडी केड़े अंदर चल दिया युनिवस्टी ग्राइट कमेशन दे अंदर एवी कलो मने असी युज़ी ने स्टार्ट किते सी कंट्री वाइड परोग्राम 1984 ने कर ले स्कूलां दे विच्छ ते युनिवस्टी ग्राइट कमेशन ने कर ले कॉलजिज दे विच्छ 1984 ओही साल ब्लू स्टार बाड़ा फिर की होया डिफर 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 युज़ी ने सेंटर इस्टेबलिश किते मीडियर प्रोग्राम बनाों ली आयर एडुकिशन दे टोड़ेल्प देवरोग्राम् सरेलेटिट आइंटु हाइरह ट्रुकिशन युनिवस्टी ग्राइट कमिशनसटाप डिफरेंट आफ मीडियसंत्थー स्ट अक्रीलतों मीडिया सेंटर्स वाज सिक्स उन्हों सारे दे सारे शे सेंटर्स नूं कौडिनेट करना उन्हा नूं गाइड करना उन्हा दे कम नूं कंट्रोल करना कि केड़ा टॉपिक किते बन रहे है केड़ा टॉपिक किते बन रहे है एक सारे नोडल एजंसी बनाईगी नोडल एजंसी सब्सक्राइब कोडिनेट गाइड एंड फेसिलिटेट सच एजुकेशनल परड़क्शन एट नेशनल लेवल सब्सक्राइब किया गवर्निंग कॉंसल प्रेजिनेंट कौन हुंदा चेर्मेन आफ युनिवस्टी ग्रांट कमिशन उदे अंडर किया एक गवर्निंग बोर्ड बड़िया है गवर्निंग बोर्ड़ आंडर की बड़िये हैं डेरेक्टर सी इसी बड़िया आए कंसोर्शियम फार एजुकेशनल कॉम्मैसिन दा एक डिरेक्टर लाया यह यंददा डिरेक्टर दे अंडर डिफरन डिफरन यॉनिट पनिया है एक यॉनिट सौफ्वेर द maintain कर रही है one unit is doing a research work one unit is doing maintenance work these are the different six unit which are working under the director CEC working के में या CECD then CEC दा जो सब तो important कम है वो कम है different different media center जो मैं दस्या के 1983 दे विच यूईसी ने six media किया सेंटर सेट अप कीते सी बट हुनों ना दा नंबर की हो चुकिया दा नंबर हैज बीन एंक्रीज़ प्रॉम सिक्स तू अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी फाइब नाओ दोस सेंटर्स अर कॉल्ड एज एजुकेशनल मीडिया रसोर्स सेंटर एम आर सी जड़ा अगला कोश्चन भी है उन्टनू समझा गया के एमर्सी किया एक पार्ट है कि दा सी ए सी तोन सोर्शियम आफ एजुकेशनल कॉम्निकेशन एक नोडल एजंसी है जड़ी केड़ लेवल ते कम कर दिया की देंडर कम कर दिया युनिवर्स्टी ग्रांट कमिशन देंडर उदा सब तो में कम किया है जिनने भी एजुकेशनल मीडिया रसोर्स सेंटर पूरे इंडिया च बढ़े होई ने जिमें अपने पंजाब दिविच कथे बढ़े है वेटे दसे का सेंटर इन पंजाब आल सो वेर एन आइडिया किसे बच्चे दा कोई गैस वेर इस एमर्सी सेंटर ओपंजाब इस्टैबलिश्ट अनी आइडिया वेटा हो क्लास के पाजिके सारे सर्पटेअला लिखे वेज़े पढ़ लिए वेरी गुड़ तो क्योंकि मैं सामिने डिस् सब्सक्राइब करना जा इत्तों वेट के पंजाब करना लोकाने रिकॉर्ड करना लेसन आके उदे वासे फसिल्टी के थित्ती गिया सारे मीडिया सेंटर्ज ना कॉडिनेट कौन करेगा सी इसी कंसोर्शियम फार एजुकेशनल कॉम्निकेशन मलो युनिएस्टी ग्रांट कमिशन कहें दी यहां के अगले साल तो एन इपी लागू होगी डिफेंट डिफेंट तरह दा कॉंटेंट त्यार करना एक नमा देवस एड कीता ओधे कोर्स दे शोटे-शोटे 15 15 मिंटिया रिकॉर्डिंग्स बनानी याने और सीच करेगी के प्लिटिकल साइंस दा काम के नूँ देदेगी मैसूर में कमेस्ट्री दा काम के नूँ देता होने यूपी नू ते मलों इंग्लिश दा काम करना ने कीनू देता सेंट्र आफ उसमानिया नू पंजाबी दे रीजनल लेंगूज कॉंटेंट बनाना कीनू कहता EMRC पठ्याडा नू उन एक ता रेपिटीशन नी होएकी काम कामा करना सो सारे EMRC तो की कर्वाना उन्हान उन्हान उनवेशं कि खाने कुंटेंट कर्ना उन्हान असेस्ट खरना उन्हान गाइड करना Export l CEC that is consortium for educational communication at central level इदे अब्जेक्टिव जो अपा गल्ला कीती है ने सारी है एही है दे अब्जेक्टिव ने national level ते higher education दे विच educational technology नूँ परमोट करना उने दे काम मजा रोल की ने एक ता एक चैनल चल दा जिननों लोग बोल देया CECUGC higher education satellite चैनल ने 1993 तो चल रहे है तुसी आज भी टीवी दे चैनल स्क्रोल करोंगे यूँ विल फाइंड दिस चैनल जीदे उत्ते higher education बारे ही पड़ाया जान दा उनता है बहुत सारे होर भी चैनल शुरू कर लेने नाओ यूँ विल फाइंड अट लीस 10-20 higher education channel चैनल ऑन यूर केबल ओ जित्थे तो आडे चैनल सारे फेवरेट चैनल खत्म होगे उत्थे चैनल शुरू होंदे ने जित्थों को तुसी रिमोड नों बाप्स कर लेने ने कि होंड सारे फेवरेट चैनल खत्म होगे ओ तो ब प्री डिटी अच्च दे रहीं पहुंच रहेंडे सो एदा काम मैं सब तो बड़ा काम इन एजुकेशनल टीवी चैनल बास्ते प्रोग्राम बनावने लेसन रिकॉर्ड करने उन्हानों टेलीकास्ट करना डिसकशन सेशन और्गनाइज करने फिर डिजिटल मीडिया लेवल ते वी युनिवस्टी लेवल दे कॉंटेंट नूँ एक जगा कठा करन वास्ती सो सी इसी ने हुन तक ये तो अडि प्रेजेंटेशन जमें 20,000 लिखे सी हुन तक तक तक्रीवन ती तो पजाह जार दे करीव डिफरेंट डिफरेंट लेसंस वीडियो ओडियो सीडि रिकॉर्ड दा रिकॉर्ड बनाके रख लेया अपनिया लर्निंग रेपोजेटरी दे उपर वक वक टॉपिक्स नूँ कवर कीता जासा दा डिजिटल मीडिया लाइबरेरी नूँ इस्टैबलिश करना डिफरेंट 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 तरह दे इन्रिच्मेंट कम करने यह एजुकेशन नूँ परमोट करना यह कंटेंट बनाना डिफरेंट युनिवस्टी दा कॉल्जिस दे कोर्स दा बिचिज दा वर्क आफ सीची जिमें सी इईटी स्कूल लेवल ते टीचर्ज नूँ गाइड कर दिया कपैस्टी बिल्डिंग प्रोग्राम बनाओं दिया इचली इचली ते बिटे कर दिया नैशनल इंटरनेशनल लेवल कोर्ग्राम बनाओं तेटीचर्ज नूँ ट्रेन करना उन्ना दी कपैस्टी बिल्डिंग करना सारे प्रोग्राम की देने CEC दे ओके इस इस अल अबाउट CEC जिनने मर्जी पॉइंट बनाके लिखलो पेपर दे विच्छा कम की ने फंक्शन की ने रोल की ने ओधा कॉंट्रीबिशन किया एडुकेशन टेक्नोलजी दे विच्छ CEC दे जहां युनिवस्टी या कॉले ले एडुकेशन और कॉंट्रीबिशन कादे वास्ते कम कर दिया कॉलेजिस एंड युनिवस्टी दे कॉंटेंट वास्ते जो तो अन्नू स्कूल लेवल दा याद हों दा उन्नू कॉले लेवल दा कॉंटेंट बनेगा कॉले लेवल कॉले लेवल दा स्कूल लेवल ते स्कूल दी ट्रेइनिंग होएगी कॉलेज ते यूनिएस्टी लेवल ते ओ टीचर दी ट्रेइनिग होएगी यह थे स्वाइम दा नाम जाना यूज करनो ते एंसी आटी दा नाम जाना यूज करनो सो इन देस वे यू कन राइट अबॉट कंसोर्शिम फार एजुकेशनल कॉम्निकेशन इजेट ओके बेटा तो टाइम बहुत कीमती है इस करके मैं बहुत फास्ट चल रहे हैं सो देट तो टी माइंड चेक बारे ना सारी है जानू रीफ्रेश कर सकीए इजेट ओके कोई कंफ्यूजन था नियरे विच्छे ओके फाइन लास्ट वान जेड़ा हुना अपा अल्रेड डिसकस कर लिया यह यह एम आर सी एजुकेशनल मल्टी मीडियार सर्च सेंटर मैं पहला नाम दा गलत लेगा सी प्लीज कुर्रेक्टेट एजुकेशनल मल्टी मीडियार सर्च सेंटर जेड़े किदे अंडर कम कर देने सी इसी पहला नाम सी मीडिया सेंटर जो तो बात देवचे ना रिफाइन कीता अगे न मल्टीमीडिया रिसर्च सेंट्र और स्टैबलेश एंड फंडड़ वाय की ने मिनिस्ट्री ऑफ हुमन रिसूर्स डिवेल्पमेंट एंड युनिवेस्टी ग्रांट कमिशन एननौं फंडिंग दिया इननौं इन्फ्रसक्चर दिया चैनल्स चैनल्स है एसे उननाःस सारे चैनल्स दे वास्टे कॉंटेंट त्यार करना ऑडियो वीडियो त्यार करना उननाः चैनल ते discussions organize करनिया, expert नू बलावना, उनना दे lesson live record का, discussion lesson करने, जा recorded lesson चलावने, उनना नू develop करना lessons नू recordings करनिया, script बनावनिया, all these tasks are coordinated by the EMRC. लोकल लेवल ते कोई रिसर्च करनीया, लोकल लेवल ते किसे रिसर्च दी एवैलुएशन करनीया, लोकल लेवल ते कोई इनोवेटव कम करना, इनना सारियां चिज़ा नों कौन करदेने, स्टेट लेवल ते जो सेटप कीते गएने EMRC सेंटर्स, इनना EMRC सेंटर्स नों जेड़ी आनवाडी जनेरेशन ना जो नमा एजुकेशन टेकनोलजी देविच्छ इजुकेशन ची कम हो रहे हा उस कम बास ते टीचर्ज नू त्यार करना कॉंटेंट नू त्यार करना अप्वो अपने रीजन देविच वर्क्शॉप और्गनाईज करनी हां कॉंफेंस जो और्गनाईज करनी हां इन्फा सेक्चर बनाके एज डेमो देना ता जो वकवक कॉल जांते युनिवेस्टियां दे टीचर एजुकेशनल टेकन टेकन सकंड देकन अंडेस्टेंड दा न्यू थिंग्स इन एजुकेशनल टेकन टेकन डेकन डिवेल्प परोग् मेडियार सर्च सेंटर दी दिखो जिते EMRC बनएभा घैल्न करके चैनल टें आपलोड करन वहीं दूज़ीजय टेचर टेकन अजयर गईगी डिजिटल लर्निंग वास्ते श्लोल लर्न जा फास्ट लर्न उसे वास्ते इट कैन भी यूज़ फिर एजुकेशन टेलिविजन दे जिनने भी प्रोग्राम चल देने उन्हानु कांटीनु रखन वास्ते ज्ञान दर्शन चैनल चलदा व्यास चलदा डीडी पार्ती चलदा इनना सारि एजुकेशनल मल्टी मीडिया रिसर्च सेंटर्स टाइम टाइम ते डिफरेंट काइंड आफ शॉर्ट रिसर्च एक्षन रिसर्च जां वड़े वड़े रिसर्च प्रोजेक्ट करन दा काम भी की दे कोड़े या इम आर्सी कोड़े ए भी सारा कम उननंदता है फिर अलाग करना चाहना कुछ ए अमर्सी सेंटर कोरस इस तरह दे कोर्स जो ना रहे नए जीने मेरी चेगजंपर देती युनिवस्टी दे विच जाके उना दी फकेल्टी नूँ एजुकेशन टेक्नालोजी वारे ट्रेन करना ये भी कम की दा EMRC दे स्टाफ दा वकवक तरहां दे एजुकेशनल प्रोग्राम जी प्रडक्शन करने रिसर्च करने सारे आँ बास्ते सारी स्टेट वास्ते एक कॉमन प्लैटफोर्म दे ना जित्तों सारी स्टेट गाइडन्स लह सके जित्तों सारी स्टेट अपने आपनों के मैं इंप्रूफ करना एजुकेशन टेक्नालोजी नूँ के मैं क्लासांच यूज करना है बच्चयां धि अचीवमेंट बदा हुन्य यह उन्हा सारियां चीजानों क्वाडिनेट करन दा कम की दा EMRC सेंटर्स दा ओके सो दिस आल अबाउट दा EMRC सो जे तो नू इनना तिन्नों दे वारे अजे भी कोई डाउट है CEC Consortium for Educational Communication जड़ी University Grant Commission दे अंडर कम कर दी है GD 1993 दे विच बनाई गई सी जो बखवक शे मीडिया सेंटर चल रहे सी उन्हानू क्वाडिनेट करन ली नोडल अजनसी दे तौर दी After that CEC दे अंडर डिफरेंट टाइप ऑफ EMRC बने जिनना नू MHRD ते University Grant Commission ने स्टेट वाइस बना के डीजल लेवल ते कॉंटेंट बनाऊन दी कोशिश किती गई फार हायर एजुकेशन एंड फार कॉलिजज युनिवेस्टीज उन्हानू की बोल दे आपाँ EMRCs EMRCs ग्राउंड लेवल ते कम कर देने, ग्राउंड लेवल ते स्टेट लेवल ते कम कर देने, उनना सारे नूं कॉडिनेट जी करनवाल एजंसी दा नाम किया है CEC जिरे अलाग-लाग युनिट ने, अलाग-लाग विंग ने, शिक्स विंग देवचो कम कर रही है This is all about the CEC and EMRC जो तो अडे माइंड चो हूँदा, जो तो अनू लगदा के एक ट्रेनिंग सेंटर करवा सकदा हूंदा जो कॉल जान देवचो युनिट चेंच कम हो रही है, करवा सकदा, ओ कॉन करवा सकदा, EMRC and CEC जो स्कूला दा कम होएगा, ओ कॉन कराएगा, CIT स्कूल लेवल दा जिन्ना आपा लिखना कीना दा वारे लिखना, CIT वारे, जिन्ना कॉल्जिस ते उनिएस्टी वारे लिखना, की दे वारे लिखना आपा, CEC ते EMRC वारे सो जो तो आडे माँच, वीडियो कंटेंट, लर्निंग एप्स, ट्रेनिंग करवानी, यह सारे चिज्जा याद होंगी याने, कॉल यह याद लेखना, CEC ते EMRC दे विच, जिन्ना स्कूल लेवल दे याद होंगी, लेखना, CIT दे विच, ओके, इन्ना सारे चिज्जा नू कम कर देने, किस तरह ना कम कर देने, की की नहीं नमा कीता, ओल कन वी रिटन इन रीसेंट ट्रेंड इन एजुकेशनल टेकनोलोजी, उन्होंगे सखे चारों कोश्चन करने, जो भी नमी चीज तुसी पिछले पांच, जो दस सलाँच देखी है, उन्हों वदिया जया लेवल अंडर होया, किदे अंडर लेख सकते हूं, CIT देंड़ा, ओके विठा, इफ यूव अन्य कांड आस्क मी, I think you must have very little time today, को कि तुसी अप अपने त्यारी कर रहे होंगे, so I thought this session can help you people to revise your content so that when you will be sitting in examination hall, you can remember these things and frame few points so that you can cover all these points. Apart from these four topics, तो अन्नों ET दे किसे भी topic ते कोई लगदा इशू, तो अन्नों कोई ते कोई चीज doubtful लग दिया, जिननाग मैंनों अदा होएगा, I will try to tell you people, you can ask question in two to four minutes. तो अन्नों ये समझा आगया बेटा सारे है नूँ? Yes, sir. इननाज कोई डाउटता नी बेटा चाहरांच? No, sir. अन्नों रिक बच्चा थोड़ा बात लिख सकता है दे बारे? हम जी. जिड़े बच्चे नहीं भी बोले होँए अपना मैसे लिखके दास दो के नाव वीकर राइट अबाउट इट, ओके? कोई होर तो होँए जीज़े रिगारडिंग तो अन्नों कोई भी डाउट होँए विचाई कन क्लारिफाई, प्लीज. Is there any problem? Is there any doubt of any related to any topic? I can try to give answer. It may or may not be 100% correct, but I can try. Sir, Unit 3rd दे वेच ना एपाटा प्रोग्राम दे इंस्ट्रक्शन, इदे विच जिद्धा कंसेप्ट, प्रिंसिपल और स्टाइल्स होगे, Sir, सिलेबस दे विच इदे नाडे निख्या, थरेटिकल, रैशनेल, एपाथा नी जाल रहे दे विच, इदे विच जिदो कंसेप्ट प्रिंसिपल्स बारे ता दूनू सारे नू पता? थरेटिकल, रैशनेल की या प्रोग्राम लर्निंग दा, सारी स्केनर दे थिवरी. जदो तो अननू थोरेटिकल, रैशनेल और प्रोग्राम लर्निंग पुचे यांदा, सब्सक्राइब पहला कदों आया, जदो बीएफ स्केनर ने अपनी अपरेंट कंडिशनिंग थियुरी दा, ता अपरेंट कंडिशनिंग थियुरी दे नाल जडियां सारी चीजा ने प्रोग्राम लर्निंग दे फॉर्म दे विच समने निकल के हो दिया, अ किसमेन याद दलाओ की कईने। एक याद हा थोड़ा वह ता। अ हो थी सिल्दी ऑरें याद होड़ा है, स्टिमूलेस रस्पॉंस वोड़ी गल मेंसे सी। हां जी, स्टिमूलेसर रसपॉंस वारें थी कम कहल कर दियां सी। यह तोआप एक स्टि मुलस मेन ृसपांस धी गल करता था सरे स्ट er ने की डिफरेंट पी आप्स ecc्पेरिमेंट टंकी त pracy ते था टुंक है कादे किता सी इतिफ टॉर्ण टाइ你们 श किनर दा चूहा ठॉम की बिल्ली ओंग एये की दिंए वल्दी मर्दी यांसी पे डबू डब गरा सो जड़ा स्किनर ने कीता हो ते रहते कर ले या थॉर्ण डैक ने बिली दे कर ले हो और दसों की फर्क सी ट्राइ ट्राइ मैं ताँ पुछ रहे हैं तोड़े दो मिंट ले रहे हैं कि तो अनों रवाइज होवे फिर तो अनों थ्रॉरेटिकल रैशनल समझा जेगा प्लीज पीटा सब तो वड़ा चेंज की सी स्किनर दे और तो पहला सारे जड़े स्टीमूलस रिस्पॉंस दी गल करते सी जिन्नों पर केने एस आर यहीं कल करते सी न जदों स्किनर आ गया स्किनर नहीं उल्टा करन दी कोशिश किती उन्हें रिस्पॉंस नों पांस्तो बाद स्टीमूलस केड़ी फार्म चांदा सी इन्दा फॉर्म आफ रियन्फोर्समेंट अमाई राइट यहला की करता सी जिन्नाचर रैट अपने केज दे विचे हिलदा नी सी उन्नाचर उन्नूं फूड मिलदा सी केड़ा एक्स्पेरिमेंट सी याद आगया स्किन्नर दा रैट कोई मूमेंट करेगा जियो मूमेंट गल्त करेगा तो नूं क्रांट लगेगा जियो मूमेंट सही करेगा तो नूं की मिलदा सी फूड मिलदा सी उन्नू रैट नू लीवर दे दब्बन तक वेट नहीं करने पैंदि सी फूड दी जदों रैट थोड़ा जया सही रास्ते पे चल दा सी ता सकेचनर और पूड देने दा सी जितों कंसेप्ट आया स्माल स्टेप्स के जड़ी लर्निंग हुं दी है लर्निंग शोटे-शोटे स्टेप्स देनाड हुं दी है ना के आप बच्चे नों कहिए जिनना चर तू एवी सी पूरी नहीं लिखेंगा उनना चर तुन उसी गोड नहीं देनी वण जै बच्चा एतो लेके जैड़ तक लेखना पाव नहीं होता बिच्चे डरके इसटब के शाड़ के शाड़ देगा कि में तो नहीं लिखी यानी जैसे हुन थोड़ी जी स्लांटिंग लाइन पाहुट्टे टीचर की काइद ने वेरी गुड वेरीगोड वेरी गोड स् सेंटर जो लेट मी लाइन जोड थी बच्चे ने की लेखता ए लेखता है लेखता है यह यह फूर की ने ए लेखन दे तिन स्टेप होगे दो स्लैंटिंग लाइन वन होरीजेंटल लाइन जदो बच्चे नों अपना शोटा-शोटा काम करन ते उन्हों मोटीवेट कर देया नर्सरी जो टीचर्ज उन्हों है वेरी गूट केंदे ने स्लांटिंग लाइन लेखन ते वी आर फॉलिंग स्किनर थीओरी आफ स्मॉल स्टेप्स स्किनर दा कम कीसी के जड़ी लर्निंग हों दिया है वो शोटे-शोटे स्टेप करन ते बैटर हों दिया है इसे करके जो प्रिंसीपल आफ स्मॉल स्टेप्स जेड़े तुसी प्रिंसीपल पड़े ना एही हो दे थ्रैटिकल रैशनल बढ़ने ने लिखने की ने लिखने ने स्किनर दी थी थीओरी ना कोर्लेट करके प्रिंसीपल आफ स्मॉल स्टेप कितों आया थ्रैटिकल रैशनल कितों आया जोड़ा है चलता से फूड में लग गया एसे तरीके ना जोड़ा हम सी लीनियर प्रोग्रेमिंग बढ़ाने हो जे बच्चा एक शोटा या अंसर भी दे रहे हैं तुसी उन्हों की कर रहे हो गुड़ वेरी गुड़ कहके अगले फ्रेम ते पेज रहे हो दैट इस पॉइंट की बढाऊंगे स्मॉल स्टैप्स ऑफ स्किनर थियोरी जो अग्जांपल दो जन्हें के रैट दी एक्जांपल दे लियागा से मेसे चीज़ नों जोड़ों एजूकेशनल लेच इंप्लीमेंट कीता गया कि लर्निंग की हो सकते स्मॉल स्टैप्स ना बैटर हो स सी चाहे रैट एक दिन सुता प्यारा था पिंज़रेक्श स्किनर भी सुता प्यारा सी किना जदो रैट पुखा उएगा जदों बच्चा पढückा वास्थ से अंद्रों मोटिवेट होएगा अंद्रों उच्षाहित होएगा फिर फिर बच्चा की करेगा मूवमेंट करेग जदो मोमेंट करदा थोड़ी जी भी सही करदा ता अपनों की दमागे रियनफोर्समेंट दमागे स्मॉल स्टेप रिस्पॉंडिंग गिविंग पॉजटिव एन नेगटिव रियनफोर्समेंट जन्हों शडियूल आफ रियनफोर्समेंट के हासी स्किनर ने ओधा बढ़ेयां फिर की बढ़ेयां उस तो बाद जो दों बच्चा टास्क पूरा कर लेंदा तासी उन्हों कंप्लीशन आफ टास्क की कर देया होदी फिर हैसल करा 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 के देख देयां फिर होदी ट्रांसफ लनिंग देख दीयां किन्हीं ट्रांसफिर अफ लर्निंग पास्ट ब दिया और दीजिए ट्रांसफ ट्रांसफ लर्निंग नेगटिव हैं ऑल इस थ्यूरेटिकल पॉइंट्स आफ शिनर त्योड़ी आर दा बेसिक रैशनेल ऑफ परग्रैम लर्निंग जदह तुसी पूचाय काउडुटर ने राउंचिंगं कि ठोओ रही है रांचिंग दीं जड़ी सारा टाया हगाव आरया तो ड़ा गेशाटाइट सेक जब्평लजी तो सिकनर ने कि देgebaut केंडि फॉल दिम वालफर फट जी डवल जुना नाम स्टार्ट हों दे सी इनना सैकोलोजिस्ट ने एक थेयोरी दिती सी जीनू कि कहा जान्दा गैस्टॉल्ट स्कूल अफ सैकोलोजी जडियां उन्ना ने थेयोरी जटियां ओकी कहने सी होल इस मोर इंपॉर्टेंट देन पार्ट्स जेडा उनना ने सिखाया सारा कुश है उन्हें कीनों एफेक्ट कीता तो अड़ी ब्रांचिंग दी जड़ी आई प्रोग्राम लर्नी ब्रांचिंग नों उन्हों उदा बेस की ने प्रोवाइड कीता शुरू कीती सी क्राउडर ने क्राउडर ने ओधा बेस कितों आया गैस्टॉल्ट सेकॉलजी तो जड़ी लीनर प्रोग्रामिंग आई उदा सारा थ्रेटिकल रैशनल कितों आया फ्रॉम स्किनर्स ऑपरेंट कंडिश्मिंग त्यूरी बेसिकली ब्रांचिंग भी लीनियर तो शुरू हों दी है या तो त्रेट दे विच्छ कुछ क्रिटिसिज्म होया अठनों सालां दे बाद नॉर्मन एक राउडर ने ओपरेंट कंडिशनिंग एंड गेस्टाउल्ट सेकॉलजी नू कठा करके जिदित्ति उनू की गूल लाया जांदा ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग जहां जिनू अधर आइडिया इनी अधर प्रॉलम नो सब्सक्राइब की बच्छे वही जो सारे चुप होना एक मीनिंग उंदा जा सारे नू समझ आ गया जब किसे नों भी सम्झ नहीं आया तो ओन विच अधर दिरेक्शन वी पेपल आर अट प्रेसंट इस एक क्लियर वो ओल क्लियर को साफ हो गया एक लिए चलो फेस्ट विश्फिश्व फार यर एक्जाम थेंग अधिया इन काइंड अवर्य आइड यह व्यू अधर्यु आइस आपनी लाइड आप्रीश्ट इ तो आपके तैंड आपके टॉपल दे टॉप पिपल कन अल्सु एल्प देम विल बी एक्स्पेशनिंग वन टॉपिक तो अनदर तो अड़ी त्यारी डबल हो जेगी उदिना ओके शेर करोंगे उना ना इंज्वाय करोंगे ऊके थैंक यू वरी मच और बेस्ट विशिट वार प्रॉब एक्सरा ना? a mediocre teacher explains a good teacher demonstrates and a great teacher inspires a journey which began over a hundred years ago. This is the story of Guru Harg Gobind Sahib Khalsa College, also known as the wonder in rural hinterland.